हलो दोस्तों मेरा नाम विक्रम और हमार यूटीब चनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है स्यमसंग गेलेक्सी S21 सीरीज को अगले साल की सुर्वात में लॉंज किये जाने की उम्मीद है अब लॉंज से कुछ मेने बेले ही गेलेक्सी S21 से जूड़ी जानकारी लिक में सामने आने सुरू हो गई है लिक तस्वीर से पता चलता है कि गेलेक्सी S21 प्लस की डिजैन मुझूदा गेलेक्सी S20 जैसी ही है जाने माने टिप्स्टार आइस उनिवर्स ने दो तस्वीरे सेर की है जिन्हें लेकर दावा किया है कि ये गेलेक्सी S21 प्लस की है इस स्मार्टफोन में आगे की तरफ बहुत बतले बेजल के साथ बीच में एक पंच वोल केमेरा दिया गया है फोन में बाइन तरफ वोल्यूम रोकर और पावर बटन मुझूद है तस्वीर को देखे तो गेलेक्सी S21 प्लस देखने में मुझूदा गेलेक्सी S20 सीरीज जैसा ही दिख रहा है इसा लगता है कि कमने की आने वाली फ्लेक्सी एस सीरीज में विजैन के मामले में कोई बड़ा बदलाव नहीं होगा MSP द्वारा सेर की गई गेलेक्सी S21 प्लस के CAD रेंडर में देखा जा सकता है कि फॉन में किनारे पर वर्टिकली ट्रिपल रियर केमेरा सेटप दिया गया है फॉन में नीचे की तरफ USB Type-C पोर्ड और स्पिकर ग्रील है हैंडशेट की इस तस्वीर में केमेरा बंप भी देखा जा सकता है इस तस्वीर में भी फॉन का अगला हिस्सा टिप्स टरफ बारा शेर की गई तस्वीर जैसाई दीखर वाहा है इन लिक्स के मुताबिक गेलेक्सी S21 प्लस हाली हिमें स्पर्ट किये गए गेलेक्सी S21 जैसाई है Galaxy S21 में भी इसी तरह की पंचोल डिस्प्ले और उपरा हुआ रियर केमेरा देखा गया था एंडशेट में केमेरा सेंसर के पास में LED फ्लेस दिखा गया है Galaxy S21 सीरीज को उगले साल रॉंज किया जाना है उम्मीद है कि iPhone 12 सीरीज को तकर देने के लिए दक्षिन कोरेयर कम नी अपनी अगली फ्लेक्सिक सीरीज में कुछ बड़ा बदलाव करेगी अगर इसके स्पेसिपिकेशन की बात करें तो Samsung Galaxy S21 Plus में 6.7 इंच का डिस्प्ले दिया जाएगा और इसका रिजियो रिशन 1440 x 3200 पिक्सल दिया जाएगा इसमें 8GB का RAM और 128GB इंटरनल स्टोरेज है जिसे Macro HD कार्ट के जरीए बटा सकते है Samsung का यह हैंडशेट Android version 10 operating system पर चलता है और हैंडशेट को पावर देने के लिए 2400MH की बैटरी दी गई है फोन में Qualcomm Snapdragon 875 प्रोसेसर लगा हुआ है और Adreno 660 GPU पर काम करता है यह मेरे की बात करें तो इसमें 64MP का primary sensor दिया गया है जबकि 12MP का depth sensor और 0.3MP का macro lens दिया गया है और इसमें selfie और video volume के लिए 12MP का front camera दिया गया है connectivity features की बात करें तो फोन में GPS, Bluetooth, Wi-Fi और OTG जैसे features भी दिये गये है दूसरी कबर जो निकल कर सामने आ रही है वो यह है कि smartphone company M.I.India न पिछले दिनो festive sale के दोरा अपते भर में 25 लग phone की बिक्रीती है इस बात की जानकारी company ने शुक्रवार को दी थी e-commerce company clipcard और Amazon ने अपनी पहली festive sale 16 October से शुरू की थी इसमें clipcard की sale 21 October को खत्म होगी M.I.India ने एक बयान में कहा है कि देश बर्मे यूजर्स Amazon और clipcard के अलाव 15,000 से अधिक retail shops से भी उनके phone खरीच सकते थे जबकि इन दोनों कमनियों के अलावा M.I.com ने डेश के 17,000 पीन कोड तब लोगों को कौन पहुचाने में मदद की है M.I.India के चीप business officer रगू रेटी ने कहा 50 लाग ग्राहकों का अमारे प्रोड़क्ट पर परोसाज़ता ना अपने आप में एक उपलपती है जहां तक हमें मालूम है और किसी भी ब्रांड ने पहले के साथ कृतिमान स्थापीत नहीं किया होगा हम उचित नुल्य पर लोगों को अच्छी क्वालिटी वाले प्रोड़क्ट देना चारी रखेंगे इस सेल में विक्री के मामले में कमणी ने वन प्लस, सैमसंग, विवो, ओपो जैसी कमणीों को पीछे छोड़ दिया है कमणी का कहना है कि आगे भी अपने ऐसे ही प्रोड़क्ट के साथ विक्री ये रेकोड चारी रखेगी अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाओ तो इसे लाइक करें, दुश्कों के साथ शेयर करें और हुमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो चल से दिल सब्सक्राइब करें और पास में दियेगे बिया लाइकिन को फ्रेश करना ना भूले इसलिए मारे लेट इस वीडियो पिन आपके शना पर तो रहन दिल सब्सक्राइब